मुझे आपके साथ सोना है क्या? हमारा दिमाग ठीक है? ये क्या बोल रहे हो? अगर आपको पैसे दू तो आप राजी हो जाएंगी ये मुझे पता है वरुन, निकल जाओ यासू सर को अगर पता लगा न तुमको मारी देंगे तुमारी इतनी बड़ी हिम्मत एक लाग रुपे दूँगा क्या आप राजी हो? क्या? मैं सच में आपको पैसे दूँगा मैं अभी तुमारे सर को कॉल कर रही हूँ तुमारी ये बत्तमीजी मैं कभी सायन नहीं करूँगी बहुत घिनानी बात की तुम नहीं पाँच लाग रुपे मैडम सुने सुने सुनो तुमने क्या नशा किया है? पाँच लाग रुपे तुमको मिले कहा से? दस लाग रुपे दूँगा अब मान जाईए दस लाग? इतने रुपे? तुम्हारे पास कैसे वो मैं आपको नहीं बता सकता लेकिन मैं आपको पैसे दिखा सकता हूँ ठीक है मैं देखना चाहती हूँ तुम्हारे पास कितने रुपे हैं अगर आप राजी हो तभी मैं आपको ये पैसे दिखाऊंगा ठीक है मैं राजी हूँ, ठीक है, लेकिन पहले में पैसा देखने चाहते हैं आईए, अंदर आईए कहां, पैसा कहां है, दिखाओ दिखाता हूँ इस वक्त कौन आया, सुनो, निकल नमाया अरे, तुम दोनों यहां पे क्या कर रहे हो, दर्वाजा बंद करके तुम इतनी जल्दी लॉट आया थे पहले तुम बताव तुम दोनों क्या कर रहे थे कुछ नहीं मैडम मेरे साथ सोने के लिए राजी हुई है, बदले में पैसे लेंगी ये क्या सुन रहा हूँ मैं तुम मुझे दोका दे रही थी तुम मुझे गलत समझ रहे थी थोड़ा बिश्वास मैं कुछ गलत नहीं समझ रहा हूँ ये सब मैंने ही प्लान किया था और वरुन ने मेरा साथ दिया है क्योंकि मैंने उसे ये नाटक करने के लिए कहा था तुम सिर्फ पैसों से प्यार करती हो मुझे से नहीं वरुन हाँ सर तुम है मेरा एक काम करना पड़ेगा तुम्हारे मालकिन को टेस्ट करना हुआ सब पता था तुमने जो प्लान किया था वरुन और तुम मिलकर सब बात मेने सुने है जूट बोलने का जगा नहीं मिला अभी बचने के लिए कहानिया बना दी हो यह रिकॉर्डिंग सुने पता था तुम नहीं मानोगे इसलिए मैंने यह पहले ही रिकॉर्ड करिया मेरा हजबन मेरा टेस्ट ले रहा है मैं भी उसको समझा दूँगी अपना एंसाफ मैं खुद करो जिस हजबन को अपनी पत्नी का टेस्ट लेने के लिए अपने नौकर का हेल्प देना पड़ता है उस हजबन का प्यार जूटा है और वरुन मैंने तुमको कभी घर का नौकर नहीं समझा था लेकिन आज अभी ऐसे बात करने में मैं मजबूर हूए तुम नौकर बन के ही रहे गए तुम अपना ये टेस्ट ले करी रहो मैं जा रही हूँ अजयो मैं आज़ मैं वाल मैं ये लेकिन वाल अजयो अजयो प्रूप